राजस्थान की जैपुर में 5 दिसंबर को सुकदेव सिंग गोगा मेली की गोली मार कर हत्या कर दी गई सुकदेव राष्ट्रे राजपूत करनी सेना के राष्ट्रे अध्यक्ष थे दिन धाले कुछ बदमाश गोगा मेली पर गोलियां चला कर फरार हो गये गटना के तुरंद बाद गोगा मेली को इस्पताल ले जाए गया जो डॉक्टरों ने उन्हें म्रत कोशित कर दिया हमले की जमेदारी गैंक्स्टर रोहिद गोदारा ने ली है इस घटना में गोगा मेली के साथ मौझूद अजीत सिंग नाम के एक व्यक्ति भी गंभी रूप से घायल हुए है प्रॉस फायरिंग में नवीन सिंग शेखावत नाम के एक हमलावर की भी मौत हुई है जैपुर की पलिस कमिशनर बीजू जोर्ड जोसफ की मताबिक सभी हमलावरों के पहचान कर ली गई है उन्होंने कहा कि मौत हमलावर नवीन सिंग शेखावत जैपुर के शाहपुरा का रहने वाला था और एक कपड़े की दुकान में काम करता था हमले के बाद बाकी दो हमलावर स्कूटी से फरार हो गए आज तक से जुड़े अर्विन दोजा की रिपोर्ट के मताबिक रोहिद गोदारा लॉरेंस विश्णोए गैंक से जुड़ा हुआ है कुछ महीने पहले गोदारा ने अपने दुबई के नंबर से गोगा मेडी को धमकी भी दी थी गोदारा फिलहाल देश से परार है उसके खिलाफ एनाईय की जाच भी चल रही है अर्विन दोजा के इनफुट के अनुसार घटना की जमेदारी लेते हुए गोदारा ने कहा सभी भाईयों को राम राम मैं रोहिद गोदारा गोल्डी बरार भाईयों आज ये जो सुकदेव गोगा मेडी की हत्या हुई है इसकी संपून जमेदारी हम लेते हैं ये हत्या हमने करवाई है मैं आपको बताना चाहता हूँ हमारे दुश्मनों से मिलकर उनका सहयोग करता था उनको पून रूप से मजबूत करने का काम करता था हमारे दुश्मन अपने घर की चौकट पर अपनी अर्थी तयार रखे सुकदेव सिंगोगा मेडी की हत्या के बाद शांती प्रदान करे और शोक संतप्त परिजनों को संबल प्रदान करे बीजेपी नेता और जल शक्ती मंत्री गजेंद सिंग शेखावत ने क्या कहा सुनिये पिछली सरकार के समय से जिस तरह से राजस्तान में गैंग वार्स पन्पी हैं डिफरेंट गैंग्स के बीच में युद्ध शुरू हुए हैं और राजस्तान को अराजक्ता के अबनी में धकेला गया यह उसी का दुष्परिणाम है करणी सेना के राश्टे अद्धक्ष स्वर्गे सुखदेव सिंग जी को जो धबकिया मिली थी उनके चलते वे उन्होंने पुलिस प्रिशाशन को इसके लिए आगा भी किया था लेकिन दुरबाग्य से जिस स्थर पर उनको सुरक्षा मिलनी चाहिए थी उस स्थर पर सुरक्षा प्रदान नहीं कीगी निश्चित रूप से इसके लिए भी जिम्मेदारी तै करने की आविश्यक्ता है और साथ-साथ में जिन लोगों ने ये दुरदान तुक्रत्य किया है उनको तुरंत गिरफतार किया जाए उनको किये कि सजा मिले संगठन में कुछ विवाद होने के बाद उन्होंने राष्ट्र राजपूत करनी सेना के नाम से अपना अलग संगठन बना लिया था इसके अध्यक्ष थे साल 2017 में संजलीला भंसाली की फिल्म पदमावत की जैगर में शूटिंग के दौरान राष्ट्र राजपूत करनी सेना के लोगों ने तोलफोर की थी फिल्म डारेक्टर भंसाली पर हमला भी किया गया था पदमावत फिल्म पर विवाद सेतर राजथान से भार गोगा मेरी की चर्चाइक विशे में हुई थी गैंग्स्टर आनंद पाल का एंकाउंटर उसके बाद पूरी सूबे में हुए प्रदर्शन 24 जून 2017 को राजस्थान पूलिस ने कोख्याद गैंग्स्टर आनंद पाल को चुरू के एक गाउं में घेर लिया आनंद पाल ने सरेंटर की बजाए पूलिस पर फायर खोल दिया और एक एंकाउंटर की शरुवात हो गये इसमें आनंद पाल मारा गया इसके बाद राजस्थान के कई इलाकों में प्रदर्शन हुए जिन में गोगा मेरी ने भी हिस्सा लिया लोग उने सुख्या नाम से जानते थे गोगा मेनी हनुमानगर जिले की कोट से सुनवाई के दौरान कटगरे से फांट कर भागने के बाद पहली बार सुर्ख्यों में आये थे आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आए हमारे साथ ही प्रशान्त मेरा नाम दिव्यानशी सुम्राव है आप देखते रहे हैं दीललन टॉप बहुत बहुत शुक्रिया